नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। कॉफी विद करण के नए एपिसोड में एक्ट्रेस जान्हवी कपूर अपनी बहन खुशी कपूर के साथ नजर आई हैं। शो पर पहुंची दोनों बहनों ने अपनी पर्सनल लाइफ से जुड़ी कई बातें शेयर की। इस मौके पर करण ने जान्हवी और खुशी से उनकी दिवंगत मां एक्ट्रेस श्रीदेवी से लेकर उनके रिलेशनशिप पर भी बात की। एपिसोड में जब करण ने जान्हवी से उनके रूमर्ड बॉयफ्रेंड शिखर पहाड़िया पर बात की तो जान्हवी ने इस रिलेशनशिप को स्वीकारा भी नहीं और ना भी नहीं कहा। करण ने एक्ट्रेस से पूछा कि आप पहले शिखर को डेट कर रहे थे, फिर आपने किसी और को डेट किया और अब फिर से आप शिखर को ही डेट कर रही हैं ना? इसके जवाब में जान्हवी ने करण से कहा कि शिखर मेरे लिए ओ नादान परिंदे घर आजा गाना गाया करते थे। अपने बॉयफ्रेंड के बारे में बात करते हुए जान्हवी ने आगे कहा, शिखर सिर्फ मेरे लिए नहीं बल्कि मेरे पूरे परिवार के लिए मौजूद रहते हैं। वो जब मेरे दोस्त थे तब भी ऐसे ही थे और वो ऐसा किसी एक्सपेक्टेशन के साथ नहीं बल्कि पूरी तरह से सेल्फलेस होकर करते हैं। करण ने इस एपिसोड में जान्हवी से उनकी किसी एक्टर को डेट न करने के फैसले पर भी बात की। जब करण ने इसकी वजह पूछी तो जान्हवी ने कहा, मुझे कोई ऐसा चाहिए जो मुझे ऑब्सेस्ड हो। एक्टर्स के साथ दिक्कत यह है कि वो बहुत ही कॉम्पिटिटिव और वियर्ड हो जाते हैं। कम ही लोग जानते हैं कि एक वक्त पर जान्हवी एक्टर कार्तिक आर्यन को डेट कर रही थी। 2021 में दोनों गोवा में साथ नजर आए थे। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।